लाइफ सिटीज की नाइट बुलेटिन दिन भर बिहार में आपका स्वागत है मैं गरिमा भारती सबसे पहले आज की सुर्ख्यों पर एक नजर लालते जला कर मोधी नितीश पर बरसे लालू कहा उनके प्रपंच को हम तोड़ेंगे अपनी पुरानी जीप को खुद ड्राइफ कर पटना की सडकों पर निकल पड़े लालू आदब तेजस्वी ने सीम नितीश से पूछा 15 साल में 76 घोटा ले क्यों हुए बिहार के राज जिपाल पहुँचे दिली सिक्षा मंतरी धर्मेंदर प्रधान से भी मिलेंगे कल मिला बेस्ट वी सी का अवर्ड आज छिन गया पद पाटले पुत्री युनिवरसिटी के चार्ज से हटा आए गया स्पी सिंग शराब बंदी पर घिरे नितीश भाजबा के सनेता ने कानून वापस लेने की मांग की सामुहिक अवकाश पर जा सकती है बिहार पुलिस एक तरफा कारवाई पर है नाराज पटना में डॉक्टर की पतनी की गोली मार कर हत्या व्यूटी पार्लर चलाती थी महिला पंचायट चिनाव के आठवे चरण की वोटिंग समाप्त 36 जिलों में हुआ मतदान बिहार की हवा हुई जहरी ली दिल्ली की राह पर चले ये शहर अब खबरे विस्तार से राज़त सुप्रीमो लालु यादव करीब चार साल बाद आज पटना स्थित राज़त कार्याले पहुँचे पार्टी के रज़त जैंती वर्ष के अफसर पर आयज़तिक कार्करम में लालु यादव में छेह तन के लालतेन का उधगातन किया इस अफसर पर लालु रशाद यादव ने कहा यह लालतेन तूफान में भी नहीं बुझने वाला है यह हैरिकन लांप है उन्होंने कहा कि नितीश के प्रपंच को हम तोड़ेंगे कार्करम में लालु ने पार्टी में महिलाओं को तरजीह देने की बात कही उन्होंने कहा कि आगे से जहां भी समाहों महिलाओं को कुर्सी पर बिठाईए अपने अलग अंदाज के लिए मशूर लालुय आदवाज पटना की सडकों पर जीब चलाते दिखे वह पिछले कई वर्षों से गंभी रूप से बिमार चल रहे हैं उन्हें दिल और किटनी की गंभीर बिमारी भी है लेकिन सेहत से जुड़ी कोई परिशानी उन्हें जीब चलाने से नहीं रोप पाई सफेद लुंगी लपेते हुए पुराने अंदाज में उन्होंने जीब ड्राइव की बताया जा रहा है कि कल रात से ही लालुय आदव जिद कर रहे थे कि उन्हें अपनी पुरानी जीब चलानी है इसे चलाने को लेकर वह काफी उताब ने दजर आ रहे थे आपको बता दे कि यह लालु की पहनी और कई साल पुरानी जीब है इसे लालुय आदव के पटना आने के बाद ठीक करवाया गया इसमें 2.5 लाख रुपे खर्च हुए राज़त कार्याले में छेटन के लालतेन के उदगाटन के मौके पर ते जस्वे आदव ने निती सरकार पर हमला करते हुए कहा कि बिहार में बेरोजगारी का खेंद्र बन गया है प्रदेश में गरीबी महंगाई और अपराद का ग्राफ बढ़ता ही जा रहा है उन्होंने सरकारी यूजनाओं में हो रही अनियमित्ता को लेकर भी सवाल पूछा उन्होंने कहा कि 16 वर्षों में बिहार में 30,000 करोड के 76 घोटाले आखर क्यों हुए इसके अलावे ते जिस्वी ने शराब बंदी पर भी नितीज कुमार को घेरा उन्होंने कहा कि असरकार के ब्रश्टाचार निकम्मे पर और नाकामी की नाजीर बन चुकी है उन्होंने कहा कि राजड ने कभी भी विचार धारा से समझ होता नहीं किया आसको लोग जिधर बलाई देखते हैं उधर ही चले जाते हैं उन्होंने कहा कि स्तिती ऐसी हो गई है कि जो भी बिहार और देश की सत्ता के खिलाफ बोलेगा उसे किसी ना किसी रूप में फसा दिया जाएगा बिहार के राज़िपाल फागुच जोहान आज दिल्ली पहुचे पीमो ने उन्हें दिल्ली बुलाया है वहाँ वे सिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से मुलाकात करेंगे फागुच जोहान को अचानक से दिल्ली तलब किये जाने की खबर के बाद से ही बिहार के राज़ितिक गल्यारों में कयास बाजी का दौर शुरू हो गया है आपको बता दे कि राज़िपाल पर कई उच्छ पदों पर बैठे लोगों ने गंभीर आरोप लगाए है उनके नाम पर नकेवर वसूली की बाद सामने आई है बलकि उन पर भ्रष्टाचारी वीसी को सनरक्षन देने का भी आरोप लगा है भ्रष्टाचार मामले में घिरे प्रोफिसर सुरेंद्र प्रताप सिंग पर गाजगिरी है पात्ली पुत्र युनिवर्सिटी के अडिशनल चार्ज से उन्हें हटा दिया गया है राजभवन में बैठक के बाद या फैसला लिया गया बैठक में सीम नितीश कुमार भी शामिल रहे LNMU के कुलपती प्रोफिसर सुरेंद्र प्रताप सिंग पर गलत धंक से टेंडर देने और टेंडर में बंदर बाट करने का आरोप लगा है प्रुफेसर सुरेंदृ प्रताप परिया आरोप मौलाना मज़णूल हक अर्मी फारसी इनिवर्सिती के कुलपती प्रुफेसर मौमद कुद्स ने रगाया है अनोंने राज़पाल और सीम को पत्र लिख कर कारीकारी प्रभारी कुलपती प्रफेसर सुरेंद्र प्रताप की भूमिका की जांच की भी माँग की थी आपको बता दी कि राज़पाल फागुछ कुमार से आग्रह किया है कि वे शराबदी कानून वापस ले ले क्योंकि इससे अराजक सती उत्पन हो गई है उन्होंने कहा कि अगर प्रधान मंत्री नरेदर मूदी कुषी कानून वापस ले सकते हैं तो सीम को भी शराबदी कानून को लेकर जिद नहीं करनी शाहिए विध करते हुए कहा कि शराब बंदी का निर्ड है सभी दलोने मिलकर लिया था इसलिए शराब बंदी कानून वापस लिये जाने का कोई सवाल ही नहीं है मदबनी के जंजारपुर कोट में ADJR विनाश कुमार और सब इंस्पेक्टर के बीच विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है वियार पुलिस असोसियेशन का कहना है कि इस मामले में एक पक्षिय कारवाई हो रही है सारा दोश सब इंस्पेक्टर पर मढ़ा जा रहा है फायार भी पुलिस वाले पर हुई है इस मामले में अब तक ADJR विनाश कुमार के खिलाफ कोई भी आक्षिन नहीं लिया गया है इसमें पुलिस कर्मियों के मीच काफी आक्रोश है बिहार पुलिस असोसियेशन के प्रदेश अध्यक्रम इत्यूंजय कुमार सिंग ने कहा कि बिहार के पुलिस कर्मी आने वाले दिनों में सामोहिक अवकाश पर भी जा सकते हैं पटना के नौबतपूर इलाके में एक डॉक्टर की पत्नी को अपराध्यों ने गोली मार दी और उसकी हत्या कर दी मृतक की पहचान पटना के दंत चिकित सक डॉक्टर विश्वजी त चतुरवेदी की पत्नी रिमजं चतुरवेदी के रूप में की गई है पटना के इसके पुरी में रहती थी पास में ही वह अपना ब्यूटी पार्लर भी चलाती थी मंगलवार की शाम किसी से बात करने के बाद वह अपने घर से निकली थी रात भर उनका मोबाइल स्विच रॉफ बता रहा था जिसके बाद अगली सुबह नौबत पुर में उनके शब को बरामत किया गया पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्मॉटम के लिए भीज़ दिया है और आगे की कारवाई शुरू कर दी है प्यार पंचाय चिनाव में आठवे चरण की सीटों पर मतदान आजसमापत हो गया आठवे चरण में 36 जिलों के पचपन टकंडों में 822 पंचायतों में चिनाव हुए इस बीच गया में अकसली संगठन भातपा माववादी ने तीन दिन की बंदी का एलान किया था उन्होंने इसे नहीं मानने पर अंजाम भुगतने की धम की दी थी लेकिन वोटरों ने बर्चर कर लोकतंत के इस महापर्व में हिस्सा लिया इसी बीच कुछ जगों पर छिटपुट घटनाय भी देखने को मिली मतदान के दोरान देशत पैलाने के लिए सिवान में दो जग़ फाइरिंग की गई इसके पहले देर रात बक्सर के चौसा में भी देशत फैलाने के लिए फाइरिंग की गई शेकपुरा के बर्भीघा नगर परिशत की उपाध्यक्ष अन्नपूर्णर देवी के पुतर सनी कुमार को फरजी वोटिंग करने के आरोप में गिरफतार कर लिया गया बांका में एक मुख्या प्रत्याशी को एक लाख रुपए नगरी के साथ गिरफतार किया गया है दिल्ली में हवा में घुलता प्रदूशन का जहर खत्रे की घंटी बजा रहा है दिल्ली की राह पर अब पटना मुख्यारी और मुख्यार पुर शेहर भी चल रहे है इन शहरों में प्रदूशन का स्तर साल दर साल बढ़ता ही जा रहा है हाल ही में मोतिहारी का Air Quality Index यानि की AQI 371, मुजफ़रपुर का 353, पटना का 335 और गया का 242 दर्ज किया गया है इन शहरों में वायू प्रदूशन की गंफीर होती स्तती पर नियंतरण के लिए National Clean Air Program यानि की NCAP के तहट अब बड़ी प्लानिंग चल रही है इसके लिए 4 प्लान तयार किये गए हैं जिसके प्रदूशन के खिलाफ लड़ाई लड़ी जाएगी खबरों के दुनिया में बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें विडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें साथी साथ हमें ट्वेटर पर ज़रूर फॉलू करें धन्यवाद